उम्मीद लेके आए हैं कि हम लोग को रिजल्ट सुधार के दिया जाए।
सब आप ही के समाज के हैं और हम आप ही के समाज के बहुत सारे स्टूडेंट यहाँ पर फेल होकर घूम रहे हैं, बोर्ड के चक्कर काट रहे हैं।
रामचरितमानस पढ़ने में ही वो व्यस्त हैं और सारे दोहे का सार निकालने में व्यस्त है। उनको शिक्षा से कोई मतलब नहीं है, बस मंत्री बने हुए हैं।
नमस्कार, आप देख रहे हैं live cities, मैं हूं आपके साथ रोहित। देखिए, इस वक्त हम मौजूद हैं बिहार बोर्ड के ऑफिस के पास। आपको बता दें कि stet 2023 का पात्रता परीक्षा हुआ था और उस पात्रता परीक्षा में अब गड़बड़ी का आरोप लगा रहे अभ्यर्थी। कल बीजेपी कार्यालय पहुंचे थे और आज बिहार बोर्ड के ऑफिस के पास पहुंच गए। क्यों पहुंचे और आप लोग ये बताइए।
देखिए, ऐसा है कि इनके द्वारा गलत आंसर के बदौलत भी रिजल्ट का प्रकाशन कर दिया गया है और हम लोगों को बार बार कहने के बावजूद भी यहाँ कोई सुनने वाला नहीं है। हम लोगों ने अभी परीक्षा नियंत्रक से बात किया तो उनका कहना है कि हमने जो गलत था उसको सुधार करके रिजल्ट दिया है, लेकिन हम लोगों का रिस्पॉन्स शीट अब लगभग 25 दिन हो गए रिजल्ट के, अभी तक रिस्पॉन्स शीट भी नहीं दिया गया कि हम लोगों का उत्तर क्या था और इनका उत्तर क्या मानना था। हम लोगों का कम से कम जल्द से जल्द रिस्पॉन्स शीट और अगर त्रुटि है तो उसको सुधार करके रिजल्ट को पुनः प्रकाशित किया जाए, मेरा यही मांग है। यह सभी सब्जेक्ट के साथ दिक्कत है।
चलिए, क्या कुछ मांगे हैं ये बताइए।
मांग है कि हमारा हिस्ट्री में क्वालिफाई कर दिया गया था, 67 पॉइंट क्वालिफाई है।
जी, मतलब क्वालिफाई है आप जी।
उसके बाद फिर 2-4 दिन के बाद फिर not qualify कर दिया गया है, not qualify कर दिया गया है।
अच्छा, क्वालिफाई करने के बाद फिर not qualify जी।
तो हमको इससे बहुत आहत है। हमारा रिजल्ट सुधार कर पास किया जाए, क्योंकि बीपीएससी के एग्जाम 300 फॉर्म फिलअप होना है, तो बीपीएससी का फॉर्म भर सके और उसमें पास होकर अपना जीवन संवार सके।
रिजल्ट सुधरे ताकि बीपीएससी का फॉर्म भर सके।
हाँ, बीपीएससी फॉर्म भर सके। हाँ।
चलिए, आप बताइए, कल आप लोग बीजेपी कार्यालय गए थे और आज बिहार Board Office के पास पहुंचे हैं
जी सर, यहाँ तो कुछ उम्मीद लेके आए हैं कि हम उम्मीद लेके आए हैं कि हम लोग को रिजल्ट सुधार के दिया जाए, लेकिन देखिए अभी तक कोई अभी न्यूज़ नहीं मिल पाया है।
जी, क्या कुछ उम्मीद लगा रहा है? उम्मीद है कुछ?
नहीं, उम्मीद तो कुछ नहीं लग रहा है। जैसे हर सब्जेक्ट में 12 से 15 क्वेश्चन गलत है हर सब्जेक्ट में, और उसको सुधार के देगा तो हम लोग पास कर जाएंगे,
जी, हर सब्जेक्ट में जी, मतलब उम्मीद है, उम्मीद लगाकर पहुंचे थे।
उम्मीद है। अगर क्वेश्चन सही दे, जो आंसर सही देगा तो हम लोग क्यों नहीं पास होंगे? पॉइंट से फेल है हम लोग।
चलिए, आप बताइए
<clears throat> Sir बात ऐसा है कि पहला बार से रिजल्ट जारी हुआ तो हम लोग बहुत सारे स्टूडेंट सभी को क्वालिफाई कर दिया गया।
जी।
बाद में रिजल्ट हम लोग को अनक्वालीफाई कर बोला गया कि कैटेगरी की गलती के कारण अनक्वालीफाई कर दिया गया है। हमने उसको एक्सेप्ट किया, लेकिन जो क्वेश्चन जो आंसर शीट जारी किया गया था उसमें बहुत सारा क्वेश्चन गलत था, जिसको हम लोग क्वेश्चन भी गलत था, आंसर भी गलत था, जिसको हम लोग उनके पास एप्लीकेशन 7 तारीख को देख लिए हम लोग जमा किए थे, एविडेंस के साथ क्वेश्चन का भी प्रूफ इनको साथ दिए हैं।
क्वेश्चन ही गलत था। इधर दिखाइए
देखिए
इन्होंने बोला कि एनसीईआरटी का प्रूफ लगाइए। हम लोग एनसीईआरटी का पूरा पेज के सही थे, बोर्ड द्वारा ये आंसर दिया गया जबकि इसका ये आंसर होना चाहिए था। इसी तरह से 4-5 क्वेश्चन का हमने 4-5 क्वेश्चन का पूरा हमने प्रूफ के साथ इनके पास दिया है, 7 तारीख को ही हमने दिया है, लेकिन अभी देने के बाद कुछ नहीं हुआ।
क्या कुछ हुआ देने के बाद?
इन्होंने बोला, इसके पहले एग्जामिनेशन कंट्रोलर थे वो भी चेंज हो गए, उन्होंने बोला था कि इस पर विचार करेंगे, लेकिन कोई विचार नहीं हुआ।
अच्छा, आप लोग शिक्षा मंत्री के पास भी गए थे, क्या कुछ बात हुई थी?
जी बिल्कुल, हम लोग शिक्षा मंत्री के पास भी गए, वो तो बोले कि हम लोग यहाँ बोल दिए हैं, लेकिन वहाँ से कोई सुनवाई नहीं हुआ। बीजेपी ऑफिस के पास भी बहुत सारे लोग गए। हम
शिक्षा मंत्री के पास लोग गए थे हम लोग, तो बोलते हैं कि मेरा बात तो आनंद किशोर सुनता ही नहीं है।
शिक्षा मंत्री बोलते हैं कि आनंद किशोर बातें नहीं सुनते हैं।
यस यस, हाँ, बातें नहीं सुनते हैं।
देखिए और भी कुछ लोग, आप लोग बताइए
मेरा दिक्कत यही है कि क्वेश्चन आंसर गलती है, उस वजह से हम not qualified में आ गए। मेरा मैथ पेपर, मेरा मांग यही है कि आंसर शीट सही जारी करे और प्लस में रिस्पॉन्स शीट भी जारी करे, ताकि हम मिला सकें कितना आंसर सही है कितना आंसर गलती है, जिससे हम कि पास हो जाएं और BPSC TRE 2 के लिए हम एलिजिबल हो जाएं।
क्या मांग क्या करते हैं ये बताइए। गलत है,
सर आप लोग आपसे सर एक रिक्वेस्ट है कि हम लोग को सर इसको आवाज़ को उठाया जाए सर। 0.1-2 नंबर से सब सब्जेक्ट के स्टूडेंट हैं यहाँ पर सर।
मतलब शिक्षा मंत्री अब बोल चुके हैं,
बोल चुके हैं कि हमसे कोई उम्मीद नहीं रखिए।
जी सर, बस आप ही लोग के पास
उनको रामचरितमानस से फुर्सत कहाँ है? रामचरितमानस पढ़ने में ही वो व्यस्त हैं और सारे दोहे का सार निकालने में व्यस्त है। उनको शिक्षा से कोई मतलब नहीं है, बस मंत्री बने हुए हैं, एक आध साल और रहेंगे, फिर उनके बाद पुनः वापसी हो जाएगी मधेपुरा, उनकी
तेजस्वी, आपके माध्यम से तेजस्वी जी को सर,
पुनः वापसी हो जाएगी
वापसी हो जाएगी।
हम आप लोग के माध्यम से तेजस्वी जी के पास भी आवाज़ उठाना चाहते हैं कि आप बोलते हैं कि युवाओं की सरकार है, हम लोग भी युवा हैं, हम तो खास करके उनके कास्ट के ही हैं, लेकिन उसके बाद उन्हीं के कास्ट के हैं, आपको मीडिया के सामने बता रहे हैं।
उन्हीं के कास्ट के हैं।
उसके बावजूद भी अगर हम लोग को भी साथ में ना होगा, सुनवाई नहीं होगा, तो क्या करेंगे हम लोग? किसके बिल्कुल गुहार लगा रहे हैं कि हम लोग सब आप ही के समाज के हैं और हम आप ही के समाज के बहुत सारे स्टूडेंट यहाँ पर फेल होकर घूम रहे हैं, बोर्ड के चक्कर काट रहे हैं।
बिहार तेजस्वी जी से गुहार लगा रहे हैं, तो हम आप ही के समाज से हैं जी।
ये चलते इसको जरूर हम लोग को सुना जाए, आपके माध्यम से इसका आवाज़ को हम रख रहे हैं।
बोलिए क्या कुछ बोल रहे हैं
जातिगत जनगणना में तेजस्वी जी कराए हैं और वहाँ पर दिखाए हैं कि यादव की संख्या इतनी है, फिर भी जातिगत रूप से भी हम लोग को नहीं देखा जा रहा है।
आप ही उन्हीं के समाज से हैं, क्या क्या तेजस्वी यादव से गुहार कर रही है बताइए, क्या आप लोगों का मांग क्या है?
हाँ, यादव हैं हम भी। सर हम रोहतास जिला से आए हैं।
और रोहतास जिला
तेजस्वी यादव से हम कोई कास्टी भी नहीं खेल रहे हैं, लेकिन जितने भी लोग एक नंबर पॉइंट नंबर जितने भी अभ्यर्थी हैं सबको पुनः उनका उत्तर का मूल्यांकन किया जाए। अगर वास्तविक रूप से सही माना जाता है, अगर गलत है तो सबको नंबर दिया जाए और आगामी बीपीएससी एग्जाम जो हो रहा है सभी को मौका मिले, क्योंकि ये बार बार तो मिल नहीं रहा है।
हाँ, 1-2 नंबर से सब लोग रह गए हैं।
दसों साल के बाद।
सर हम कहना चाह रहे हैं कि जितने भी लोग जो है वो 3-4 नंबर से रह चुके हैं, तो अगर पास नहीं करेंगे तो कैसे मतलब जो इसमें बैठ पाएंगे?
पुनः रिजल्ट दिया जाए ताकि आप लोग बीपीएससी का फॉर्म भर सकें।
हाँ, रिजल्ट हम हाँ भर सके।
चलिए आप देख सकते हैं किस तरीके से मेरे
कोई पात्रता परीक्षा कोई नौकरी नहीं है, ये
जी पात्रता
ये तो पात्रता परीक्षा है।
पात्रता
हाँ,
परीक्षा है जी
परीक्षा जैसे सीटेट में 82.5 में पास होता है, लेकिन वहाँ पर ही सेंट्रल टीचर एबिलिटी टेस्ट है, वहाँ पर 82 में भी पास कर दिया जाता है, लेकिन यहाँ तो पॉइंट में भी फेल कर दिया जा रहा है।
इसमें सबको मौका मिलना चाहिए था, 1-2 नंबर जो हो गया है।
चलिए, तो अभी आपने देखा मेरे साथ कुछ stet 2023 के अभ्यर्थी थे जो कि पात्रता परीक्षा दिए हैं और इनका अभी ये आरोप है कि जो पात्रता परीक्षा लिया गया कहीं ना कहीं उसमें जो क्वेश्चन था वो काफ़ी ऐसा क्वेश्चन था जो गलत था और उस क्वेश्चन को लेकर हम लोग बार बार बिहार बोर्ड का दरवाज़ा खटखटा रहे हैं तो कभी शिक्षा मंत्री का दरवाज़ा खटखटा रहे हैं, लेकिन शिक्षा मंत्री ने तो साफ साफ कह दिया है कि आनंद किशोर तो मेरा बात सुनते ही नहीं। और इन लोगों का अब ये मांग है कि सरकार से ये लोग मांग कर रहे हैं कि तेजस्वी यादव से ये लोग मांग कर रहे हैं कि तेजस्वी यादव जी गुहार कर रहे हैं कि तेजस्वी यादव जी हम लोग आप ही के समाज से आने वाले हैं और आप युवाओं की बात करते हैं तो हम लोग युवा हैं, कम से कम जो पात्रता परीक्षा लिया गया उसका फिर से रिजल्ट जारी किया जाए ताकि हम लोग बीपीएससी शिक्षक बहाली की जो परीक्षा निकल रही है उसमें हम लोग फॉर्म भर सके। और भी इन लोग क्या कुछ कहना था वो आपने इस वीडियो में देखा। बस इसी तरह की तमाम खबरों के साथ आप मेरे साथ जुड़े रहें। तब तक।